किसी की आशा और इक्षा भंग होती है तो उसका इरदेक रोज से भर जाता है इक्षाओं के अपून रहेने की तो कई कारण हो सकते हैं और कभी-कभी इक्षाओं का स्वरूप ही ऐसा होता है कि वो पून नहीं हो पाती बिना परिस्ति पर विचार किये किसी को अपराधी मान लेना न्याय नहीं प्रतिशोद में न्याय का अधार तो दयार करुणा और प्रतिशोद का अधार प्रोज प्रिदे में करुणा धारण किये बिना किसी के अपराध के विशे में विचार करना किसी को दंड देना कि आपने आप में ही अन्याय नहीं